पुराने समय की बात है, एक महिला जब ये अपने परिवार के लिए खाना बनाती तो एक बरी रोटी अलग से बना लेती और उसे अपने घर के बाहर वाले खिरकी पे रख देती ताकि कोई जुरत मन ये भूखा वेगती उसे खा कर अपने भूख सांथ कर सके एक मुरा फकीर रोज दोपहर को उस घर के बाहर से गुजलता और उस रोटी को खिरकी से उठांगे और रोटी लेकर या कहता हुआ आगे बढ़ जाता कि आप जो बुरा करते हैं वह आपके सांथ रहता है आप जो अच्छा करते हैं वो आपके पास वापस आता है यह सलसिला काफी लंबे समय तक चलता रहा वह उरत रोज खिरकी पर रोठी रख देती और वह बुरा फकीर रोज आता रोठी लेता और हर रोज वही एक सब कि आप जो बुरा करते हैं वो आपके साथ रहता है आप जो अच्छा करते हैं वो आपके पास वापस आता है दोराता हुआ वहाँ से चला जाता है उस फकीर के मुह से एक ही सब रोज सुनते सुनते वो औरत परसान होई उसने सोचा इतना स्वार्थी वेक्ती है बोड़ा मैं रोज इसके खाने के लिए रोटी रखती हूँ लेकिन आज तक इसके मुह से धन्यवाद का एक सब तक नहीं निकला और पता नहीं रोज क्या एक ही सब बरवडाता रहता है मुझे तो इसके कहने का मतलब ही समझ नहीं आता उस औरत में निश्चे कर लिया कि वह उस बुढ़े से पीछा शुडाएगी इसके लिए उसने एक तरकीव सोची उसने अगले दिन उस बुढ़े के रोटी में जहर मिला दिया जब वह उस जहरीली रोटी को खिर्की पे रख रही थी तो उसका हाथ कापने लगा उसने सोचा मैं यह क्या कर रही हूँ यह तो पाप है उसने उस रोटी को उठा कर चुले में फ्यक दिया रोटी जलकर राख होई उसने बुरे के लिए दूसरी रोटी बनाई और उसे खिर्की पे रख दिया हमेशा की तरह बुढ़ाया रोटी उठाई और सब्दों को बुलबुलाया आप जो बुरा करते हैं वह आपके साथ रहता है आप जो अच्छा करते हैं वह आपके पास वापस आता है महिला के मन में चल रही है द्रिस जान वह बुरा फकीद अपने रास्ते पर आगे बढ़ गया हर दिन जब वह महिला खिरकी पे रोटी रहती थी तो अपने बेटे के लिए प्रात्ना करते थी जो अपने काम के तलास में दूर के एक नगर नेवे गया हुआ था कई मेहने गुजर गय थे लेकिन उसे अपने बेटे की कोई ख़बर नहीं मिले थी वह रोज उसकी सुदर्चित वापसी के लिए प्रात्ना किया करते थी उस साम उसके दरवाजे पर दस्तक दी जैसे उसने दरवाजा खुला वह अपने बेटे को दरवाजे के ख़ड़ा देखकर हैरान रह दी वह बहुत तूबला पतला हो गया था उसके कपरे बुरी तरह से फटे हुए थे वह गुका और कमजोर लग रहा था जैसे उसने अपने मा को देखा तो उसने कहा मा ये एक चमतकार है कि मैं यहाँ पर जिवित खड़ा हूँ जब मैं सिर्फ एक मिल दूर था तो भूग के मारे मैं इतना कमजोर और व्याकुल था कि मैं चकर खाकर गिर पड़ा मेरे अंदर एक कदम चलने की भी हिम्मत नहीं थी मैं मर जाता लेकिन तभी एक बुरा पकीर वहां से गुजरा मैंने उसे एक निवाला खाने के लिए मागा लेकिन उसने मुझे एक पूरी रोटी दे दी उसने कहा मैं हर रोज सिर्फ यही एक रोटी खाता हूँ लेकिन आज मैं तुझे दूँगा क्योंकि तेरी जरूरत मुझसे बरी है माने पुझा कौन अथा वनिश बेटे ने कहा मुझे यह तो नहीं पता कि वह कौन था लेकिन जब रोटी दे कर जाने लगा तो बुदबुदा रहा था या आप जो बुड़ा करते हैं वो आपके साथ रहता है आप जो अच्छा करते हैं वो आपके पास वापस आता है यह सब्द सुनते हैं मा का चेहरा पीला पर गया वह सद्वे में आकर डिवाल से टीप गई उसने वह जरीली रोटी आरगा गई जो उसने अज सुबब बनाई थी यदि वह उसे आग में नहीं जलाती तो उसका ही पुत्रे उसे खा जाता और उसकी जान चली जाती आप जाकर उसे उस बुरे पकीर की बात समझ में आई कि आप जो बुरा करते हैं वह आपके साथ रहता है आप जो अच्छा करते हैं वह आपके पास वापस आता है तो दोस्तो इस कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि अच्छा करू और कभी भी अच्छा करना बद मत करू भले ही उस समय उसकी सरहना ना की जा रही हूँ दोस्तों वीडियो से वीडियो को लाइक करे कमेंट बॉक्स में कमेंट करे और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करे और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद दोस्तों